तो हम लोग जानते हैं CUET PG 2024 का फॉर्म भरने का तरीका, ठीक है, और कैसे भरते हैं, क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा देखते हैं। तो आप गूगल में CUET PG डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे आएगा, ये ज़रूर ध्यान रखना, P G C U E T dot Samarth dot A C dot in आएगा और ये लोगो भी है, ध्यान रखना। CUET PG 2024 यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पहला यहाँ पे दिखाई देगा क्या, inviting online application form for common university entrance test, इस पे आप ज़रूर क्लिक करना। और क्लिक करने के बाद एसईओ रोजाना जो डिटेल आएगा उसको कि आप सही फॉर्म भर रहे हैं नहीं है, या सही साइट पे है या नहीं है। तो डेट भी आप देखेंगे, लास्ट डेट पे देखिए, लास्ट डेट कब है, 25 जनवरी 2024 12 बजे रात तक, सॉरी ये तक या दिन में, अप टू 11:50 PM, रात की हो जाएगा ना, ओके रात का। तो इस तरह से ना ये वाला लास्ट डेट देखिए, डिटेल बेसिक यहाँ पे मेंशन है कि क्या है। एग्जाम का पैटर्न एक घंटा पैंतालीस मिनट का और तीन शिफ्ट में होगा, ये सब डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। बेसिक डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये रहा, मैं इसको डिलीट कर दिया, एक बार ऐसे खोल के रख देता हूँ ताकि आपको पता रहे। ये नोटिस 26 दिसंबर को आया था, एक महीना का टाइमलाइन है, आपको लास्ट डेट फॉर्म भरने का एक महीना दिया गया है। अब इसमें निश्चित रूप से आपको टाइम है तो आप एनटीए क्या है, शुरुआत है तो पढ़ लीजिए। इसके बाद में CUET जो पीजी एग्जाम है इसके बारे में थोड़ा पढ़ सकते हैं, यदि आपको लगता है कि इसको पढ़ना चाहिए तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। फिर मैं आपको बता के चलूँगा कि इधर पे इस जगह में आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन पे जाते हैं, ठीक है, और इंफॉर्मेशन बुलेटिन पे क्लिक करते हैं तो ये कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट 2024 का पूरा डिटेल आपको इस तरह से आने लग जाएगा। ये तो ये पूरा डिटेल आएगा। समय है तो निश्चित रूप से मैं कहूँगा कि एक बार आप इसे ज़रूर पढ़िए और एक एक पॉइंट को समझिए, कम से कम कुछ पहलू को तो मैं गो थ्रू करा ही दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि एक बार आप समझ सको इस चीज़ को। सबसे पहले अबाउट एनटीए है, क्योंकि थोड़ी थोड़ी समझ बनाना भी बहुत ज़रूरी है ताकि आप फॉर्म को हल्का सा इस आसानी से भर सकें। और क्या कह पाऊँ,
सर आपका कैमरा ऑफ है, कुछ भी नहीं दिख रहा।
तो यहाँ पे देखिए ये जो डिटेल है ये आपको बता के चल रहा हूँ मैं।
आ, जैसे आप देखेंगे important information and the date at a glance, तो पैसा वगैरह डिटेल यहाँ पे लिखा है। लास्ट डेट वही जो वहाँ पे मेंशन था 25 जनवरी, ठीक है। और उसके बाद में जो आ, ये अप्लाई करेंगे तो पैसा कितना लगेगा, जनरल है तो कितना बारह सौ रुपया for up to the two test paper, दो टेस्ट पेपर के लिए, क्योंकि आप जानते हैं ना कि आप मल्टीपल टेस्ट पेपर में अपियर हो सकते हैं CUET PG में। और आउट साइड द इंडिया ये तो है नहीं, तो हमारे लिए मतलब यही रखता है आ, आपको बारह सौ रुपया दो पेपर के लिए for up to the two test paper and a fee for additional, यदि उस पर और एडिशनल जोड़ते हैं तो छः सौ रुपया और देना पड़ेगा पर पेपर, ठीक है ना, फीस स्ट्रक्चर का। फिर इम्पॉर्टेंट डेट में ये सब चीज़ें आपने देख रखा। एक्चुअली में ये भी आपको समझ में बनाना चाहिए कि 105 मिनट एग्जाम का ड्यूरेशन है, तीन शिफ्ट में पेपर होगा, टाइम अभी अनाउंस होगा, शिफ्ट वन, शिफ्ट टू, शिफ्ट थ्री। ये फाइनली आपके एडमिट कार्ड जो आएगा ना उसी में मेंशन रहेगा कि कौन से शिफ्ट में आपका एग्जाम होने वाला है, किस चीज़ का आप भरे हैं फॉर्म, वो चीज़ें। और सब चीज़ का मतलब देखिए जो एग्जाम देंगे ना, एग्जाम का डेट भी है कि एग्जाम एक्चुअली में ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि ग्यारह मार्च से है, और ये चलेगा पूरा मेला कितना दिन तक, अट्ठाईस तारीख तक, अट्ठाईस मार्च तक। क्योंकि CUET PG केवल एक सब्जेक्ट का नहीं है, वो अलग-अलग सब्जेक्ट का है। agriculture वालों का कौन सा डेट होगा वो किसमें मेंशन रहेगा, एक और नोटिफिकेशन में, और आपके आ, जो एडमिट कार्ड है उसमें बेसिकली, ठीक है। तो अभी फिलहाल आप बिना चीज़ों का घबराए हुए आपको करना है। फिर अप्लाई करना है तो राइट जगह में ही अप्लाई करना, कहीं पे भी झपट मत पड़ना, नहीं तो मुश्किल में आ जाओगे। जैसे यहाँ पे है, ये है P G C U T dot Samarth dot A C dot in, यहीं पे है। यदि समय है तो अप्लाई कैसे करना है इसके तौर तरीके को जरूर देख लेना, वो इम्पोर्टेंट है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म पहले करना होता है तो उसमें आपके मोबाइल नंबर को डाल करके लॉगिन आईडी देना पड़ता है। मैं जस्ट गो थ्रू कर रहा है, फिर हम अंदर पे जाकर डिस्कस करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म है तो वहाँ पे क्या क्या चाहिए होता है, अपलोड स्कैन इमेज, जो इमेज है आपका स्कैन किए हैं उसको, और ख़ास करके दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, फोटोग्राफ का और सिग्नेचर का, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है अपलोड करना। और जो फोटो है वो रिसेंट होना चाहिए, आ, कलर हो या ब्लैक एंड वाइट हो, 80% फेस कम से कम उसमें क्लियर कट दिखाई दे, तो एक बेसिक समझ है। ओके, बात का जो मे, मेजर चीज़ है जिस पे आपको ध्यान देना है, फी पेमेंट करेंगे है ना, सिंपल स्टेप, तीन स्टेप में खत्म हो जा रहा है। पहले में मोबाइल नंबर डाल के यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना, दूसरे में बेसिक जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन भरना, कहाँ से कौन से शहर को चूज कर रहे हो, कौन कौन से पेपर लीक कर रहे हो, तो इतनी एग्जामिनेशन कौन से चूज कर रहे हो, इतना बेसिक बेसिक बात होता है, पिक करना रहता है। और फिर डायरेक्टली फी पेमेंट करना, net banking, credit card, UPI से, ये सब बातें इसमें हैं। हम एक गो थ्रू ही कर रहे हैं इसको। तो इस तरह से तीन जो स्टेप है यहाँ पे मोटे तौर पे आपका काम बन जाता है, ठीक है। ये बेसिक बातें हैं। अब यहाँ पे आगे और चीज़ें देखते हैं, इसमें और क्या है इंफॉर्मेशन बुलेटिन में। Choose the exam city display to the candidate will be based on permanent correct field during online application form. आपको जो एग्जामिनेशन सेंटर डालना है ना, उसको मजबूत करना है, मतलब सही डालना है। यदि वो गड़बड़ हुआ तो उसमें बाद में दिक्कत आता है। एडवाइजरी है एग्जाम के संबंध में, चाहे तो आप पढ़ सकते हैं एडवाइजरी को। Candidates are informed that the list of participating university will keep on increasing till the completion of the registration process. देखिए एक बात यही इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में लोगों को कंफ्यूजन था। Candidates are informed that the list of participating university will keep on increasing till the completion of registration process. Therefore, the candidates are advised to keep visiting the NTA uh, Samarth PG website for adding university in their application if required. ये एक्चुअली में इसलिए भी दिक्कत था कि agriculture वालों के लिए जो CUET PG है उसका मेन मतलब है क्या, bhu बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना, क्योंकि उसका अपना रिपुटेशन है और जगह है। और वो जब ये फॉर्म खुला था 26 दिसंबर को, तो ये खुद bhu इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था। अब जो फॉर्म भर रहे हैं वहाँ पे bhu का लिफ्ट है नहीं। अब जिसने शुरू में ही फॉर्म भर रहा है उसके लिए तो दिक्कत है, और जिसने शुरू में भर दिया होगा, सबमिट कर दिया होगा, फिर उसको उस दिन के इंतजार करना पड़ेगा जिस दिन एग्जैक्टली उस दो दिन का जिसमें उसको एडिट कर सकता है, क्योंकि जो नया जुड़ेंगे और नहीं जुड़ा था वो, तो वो एड करेगा, और जो इस चीज़ को नहीं भूल गया ना उसके लिए थोड़ी सी चैलेंजिंग होगा। वो जो दो दिन है वो नहीं करेगा ना एडिटिंग, तो वो नहीं जोड़ पाएगा, क्योंकि वही अभी से जोड़ना रहता है कि हाँ मुझे इस एग्जाम के लिए यहाँ के लिए बैठना है, इस सब्जेक्ट को देना है। You get the point, university का नेम। तो ये लाइन है, ये स्पेसिफिक नोट करके यही बोला गया है कि देखो यूनिवर्सिटी है ना वो जुड़ते चले जाएंगे कि कौन कौन से CUET PG के थ्रू अपना एडमिशन प्रोसेस करवाएंगे, तो अभी तक और भी जुड़ रहे हैं और उनमें अच्छे यूनिवर्सिटी भी हो सकते हैं अलग अलग फील्ड के। तो ये एक इम्पॉर्टेंट था, ठीक है।
आ, इसलिए जानना जरूरी था। और ये शुरू में उन्होंने बोल भी दिया था, बहुत लोग कंफ्यूजन में आए थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा इस चीज़ को लेकर के। और बाकी तो बेसिक बेसिक बात है कि क्या होता है एग्जाम में। Candidates are requested to retain a copy of confirmation page, admit card and score card for। अच्छा, जब भी आप फॉर्म भरेंगे ना तो एक जरूर कर देना कि जो भी आपके पास में डॉक्यूमेंट जनरेट होगा ना तो एक PDF सेव कर लेना, ये स्क्रीनशॉट ले लेना प्रूफ के तौर पे, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, आ, किसी ने इनके साइट को हैक वगैरह मार दिया, कुछ आगे पीछे कर दिया, कुछ भी हुआ तो क्या है, आ, वो आपके पास में एक प्रूफ होना चाहिए कि आपने फी जमा किया है, उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यदि आप, आ, मोबाइल में है तो स्क्रीनशॉट लेना आसान होता है, कंप्यूटर में स्क्रीनशॉट लेना होता है तो एक्सटेंशन भी होता है कई तरह का, आ, जैसे एक हैंडी स्क्रीनशॉट नाम के एक्सटेंशन होता है, उसको आप लगा सकते हैं गूगल क्रोम में, आसानी से ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। तो अब आता है एनटीए। एनटीए के बारे में आप जानते हैं, CUET है, पीजी है, इसके एग्जाम के बारे में आप जानते हैं कि ये सारे पीजी एडमिशन के लिए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है और रोल ही है, रोल एनटीए का यही एग्जाम लेता है। उसका काम होता है क्वेश्चन बनवाना, एग्जाम कंडक्ट कराना, चैलेंज जो आता है आंसर की पे उसके ऊपर काम करना, रिजल्ट देना, स्कोर कार्ड करना। अब ये क्या काम नहीं करवा रहा है एनटीए, क्या काम नहीं करवा रहा है, वो है काउंसलिंग। काउंसलिंग एनटीए नहीं करवा रहा है, कहीं पे नहीं लिखा है। देखिए वो क्या क्या करवा रहा है, बच्चों का रजिस्ट्रेशन, कैंडिडेट का एग्जाम कंडक्ट कराना, क्वेश्चन पेपर बनवाने के काफी हद तक जिम्मेदारी इनका ही है। वो ये मेंशन नहीं है कि क्वेश्चन पेपर कौन बनवा रहा है, लेकिन हमने बहुत सारे एग्जाम को जो देखा है वो यूनिवर्सिटी ही बना के नहीं भेज रहा है एनटीए को, वो कहीं ना कहीं डायरेक्टली प्रोफेशनल लेकर के एनटीए को ही दिया जाता है। फिलहाल यहाँ पे तो वो नहीं लिखा है। आंसर की, अ, डिस्प्ले करना, अ, चैलेंजेस है वो इनवाइट करना, आंसर की है वो फाइनलाइज करना और, अ, preparing and declaring result and hosting score card, ठीक है। तो सब चीजें, लेकिन यहाँ पे क्या नहीं हो रहा है, काउंसलिंग का। काउंसलिंग इसके स्कोर कार्ड को लेकर के, डाटा को लेकर के यूनिवर्सिटी अपना काउंसलिंग खुद कराएँगे, जैसे bhu अपना काउंसलिंग खुद करवाएगा। लेकिन आने वाले समय में ये जो काउंसलिंग है इसको भी आसान बनाने के लिए ये सॉफ्टवेयर बना चुके हैं। बहुत लोग एनटीए का दूसरा सॉफ्टवेयर का यूज करके ऑनलाइन काउंसलिंग करने का काम करेंगे। अभी इसके डाटा को लेकर के अलग-अलग यूनिवर्सिटी काउंसलिंग का काम कर रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया। एग्जामिनेशन से स्कीम की बात करें तो अलग-अलग तरीका है, ये जरूर याद रखना। जो बेसिक बात है वो है, जो इस बार स्पेसिफिक मेंशन किया गया था वह there would be no general test paper with each paper, no general test with each paper, मतलब इस बार हर में जनरल टेस्ट पेपर नहीं होगा, ये एक इंपॉर्टेंट है। Candidate can choose maximum of four question code, मतलब चार question code, question paper code choose कर सकता है। uh, देखिए एग्जाम ज़्यादातर हिंदी और इंग्लिश में होंगे और ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम 105 मिनट का, 105 मिनट का, क्वेश्चन होंगे 75, तो आप समय एलोकेट कर समझ सकते हैं कि 105 मिनट है, 75 क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन को टाइम तो मिलेगा, ठीक है, इस हिसाब से जो दिया है। तो ये बेसिक बातें हैं और कुछ कुछ बातें इसमें इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज दिखा था। इसमें जो कोड है ना, क्वेश्चन पेपर कोड को जानना जरूरी है। अब क्वेश्चन पेपर कोड क्या है, सबसे पहले अल्फाबेट को जानना, आप किस सब्जेक्ट के वो मैटर नहीं है, अल्फाबेट को जानना जरूरी है। जैसे agriculture वाले एग्री बिजनेसमैन करेंगे तो वो याद रखें ये है C O Q P zero one, ठीक है। देखो दो चीज आपको बता दूं, C O Q code of question, ठीक है, तो कोड ऑफ क्वेश्चन पेपर इस जगह से सी ओ क्यू पी मतलब code of question paper zero one दिया गया है एग्री बिजनेस मैनेजमेंट को, और क्योंकि वो अल्फाबेट में वो ऊपर आता है, ये हो सकता है आने वाले समय में ये कोड बदलें, क्योंकि उसमें एक दो कोर्स और जुड़ेंगे ना तो कई साल में वो बदल जाएगा, तो ये कोड भी परमानेंट नहीं रहने वाला हर साल के लिए, इस साल के लिए ये है, ठीक है। अब ए का ये आया तो इसी में आप ए का ही चल रहा है, तो आप आगे आके देखेंगे कि ए में और क्या है, लैंग्वेज का है, एग्री बिजनेस का हो गया, यहाँ पे L A Q P zero one, ये एल का मतलब है लैंग्वेज, लैंग्वेज क्वेश्चन पेपर, तो लैंग्वेज से मतलब नहीं है agriculture वालों को। सब्जेक्ट साइंस में सब्जेक्ट का यहाँ से आता है, यहाँ पे देखिए A C Q P zero one, ये नोट करना है। एक तो पहले वाला नोट करना था और दूसरा ये agriculture वालों के लिए agriculture science, agriculture science agronomy entomology में किसी में भी एमएससी करना है तो सबसे ज्यादा यही वाला, तो ये नोट कर लो, ठीक है। क्या है P zero one A C Q और उसके भी पी जीरो वन। दूसरा यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है, कई लोग एग्रो फॉरेस्ट्री में भी फॉर्म डालते हैं bhu में, पी जीरो टू, तो ए सी क्यू, एस का मतलब होता है साइंस, साइंस का कोड क्वेश्चन पेपर जीरो टू, ये एग्रो फॉरेस्ट्री का, ये कोड से याद रखना। आप लोग के लिए मैक्सिमम agriculture वालों के लिए यही दो कोड ही याद रखना है, तो ये कोड को जरूर याद रखना और इस कोड को जरूर याद रखना, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। और यदि किसी किसी को किसी दूसरे फील्ड में जाना है, जैसे बायोटेक में भी वो फॉर्म डालना चाहते हैं या माइक्रोबायोलॉजी में, कई जगह में होता है बायोटेक में, तो वो वो डाल सकते हैं, लेकिन तीन यहाँ पे मिनिमम है, आपको मैंने बताया। जैसे कई लोग bhu में यहाँ जाते हैं, देखिए ये कोड भी आप लोग नोट कर लेना, प्लांट बायोटेक bhu का मजबूत है, अलग डिपार्टमेंट होता है प्लांट बायोटेक, और इसका कोड है S C Q P twenty five, note कर लो। और दूसरी बात एक और है जो bhu में खास करके सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन है, इसका कोड है S C Q P twenty six. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि agriculture वालों के लिए ही मैं ये चीज़ों को बता के चल रहा हूँ कि कहाँ कहाँ होता है। यदि किसी को एनिमल साइंस या पोल्ट्री में भी करना है तो वो इसको भी कर सकते हैं, अदरवाइज ये मेन है, ये दोनों, और इन दोनों के बारे में कम जानते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे आपको जो नहीं दिखाई दे रहा है वो है मैनेजमेंट का, क्योंकि मैनेजमेंट वाला यहाँ पे कहीं पे है नहीं। वो कई लोग एमबीए करते हैं, एग्री बिजनेस मैनेज करते हैं, यदि उधर पे भी उनको चांस लेना है तो उनको अलग एरिया आएगा मैनेजमेंट वाला, मैनेजमेंट वाला एरिया आएगा, वो मैनेजमेंट वाले एरिया में भी कर सकते हैं, कहीं कहीं पे मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा। एबीएम का तो शुरू में ही बता दिया था, तो आज शुरू में ही मैनेजमेंट का हो देखते हैं शुरू में ही चल के। मैनेजमेंट को भी यही यही जगह में मिलाया गया है। शायद मोस्ट प्रोबेबली ये वाला एक मैनेजमेंट का है एमबीए करने का, C O Q P zero eight, ठीक है। तो मैनेजमेंट के लिए अलग से तो नहीं दिया है, लेकिन वही है मोस्ट प्रोबेबली। जैसे यहाँ पे ही मैनेजमेंट यहाँ पे दे दिया है, ये दिया है जनरल एमबीए, क्योंकि bhu में agriculture वाले जनरल एमबीए करके वहाँ दो तरह का एमबीए होता है, एक एबीएम एग्री बिजनेस मैनेजमेंट और एक का एमबीए इन agriculture भी होता है वहाँ के एमबीए फैकल्टी में, ठीक है। और bhu को ही लेकर के मेन लोग बहुत लोग CUET PG को करते हैं, इस हिसाब से आपको ध्यान में रखना चाहिए। बाकी agriculture वालों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, ओके, आगे बढ़ते हैं। फिर है मार्क, मार्किंग स्कीम भी जानना है। देखिए एक question, each question carry the four mark, correct answer करेंगे तो चार नंबर, गलत करेंगे तो एक नंबर कटेगा। ये सिंपल गणित है इसका। नहीं रिस्पॉन्स करेंगे तो कोई नंबर नहीं है, ये भी इसमें मेंशन है। देखिए भले ही ऑलमोस्ट बहुत लोग जानते हैं, लेकिन क्या है, एक बार गो थ्रू कर लेते हैं आपके जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। इंपॉर्टेंट है अब सिलेबस आप क्वेश्चन, सिलेबस फॉर एग्जाम, तो ये भी आपको डिटेल में दिखाई देगा P G C U T Samarth dot A C dot in में। अब मैं इस जगह में क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद ये खुला, इस जगह में खुलने के बाद ये समर्था ए सी डॉट इन है और यहाँ पे जहाँ इंफॉर्मेशन बुलेटिन था उसी के बगल में सिलेबस है। सिलेबस में यहाँ पे आते हैं तो इस जगह मैं आपको बता दूँ जैसे agriculture वालों के लिए जो नोट करना है वो मैं बताता हूँ। एक तो जिन लोग एबीएम में फॉर्म डालेंगे, एबीएम में वो यहाँ से सिलेबस देखेंगे, ये रहा उनका सिलेबस, और उनका जो सिलेबस है एग्री बिजनेस मैनेजमेंट वालों का वो ये है। काफ़ी हद तक आप देखेंगे agriculture का जनरल बातें हैं, प्लांट फिजियोलॉजी से लेकर के सब चीज़ें। दूसरा है मेन जिसको सबको करना है वो है agriculture साइंस, नोट कर लेना इसको। और इसका सिलेबस देखेंगे तो ये है S A Q P zero one का, ये जो एरिया बताया गया है इन्हीं से। और इसको आप देखेंगे ना तो काफी हद तक एक चीज मिलेगा आपको, क्या है ये, जो पहले bhu का सिलेबस हुआ करता था उसी का एक मिला जुला स्वरूप है। और आपको जितने भी 75 क्वेश्चन आएंगे, 75 क्वेश्चन आएंगे, वो यहीं से आएंगे। कहाँ से आएगा? ये यहीं से, एग्रोनॉमी से, प्लांट ब्रीडिंग से, सोइल साइंस से, फिजियोलॉजी से, हॉर्टिकल्चर से, एंटोमोलॉजी से, agriculture इकोनॉमिक्स से, प्लांट पैथोलॉजी से, agriculture इंजीनियरिंग से और agriculture एक्सटेंशन एजुकेशन से। क्योंकि यही डालने वाले हो तो लगभग लगभग इसमें कवर हो गया, लेकिन उन एरिया को बहुत ज़्यादा फोकस मत करना जो इसमें नहीं है। अब आप 10 सब्जेक्ट हैं और 10 सब्जेक्ट हैं और 75 क्वेश्चन आने हैं, तो एक सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे? सिंपल गणित क्या कर सकते हो, तो गणित क्या कहता है, आप एक काम कर सकते हैं, सॉरी कहाँ गया ये, तो इसमें आप ये कर सकते हैं कि 75 डिवाइडेड बाई 10 कितना हो गया एक एरिया में क्वेश्चन, 7.5। मतलब मोटे तौर पे एग्रोनॉमी के कितना क्वेश्चन आने वाले हैं, 7 से 8 क्वेश्चन। ऐसी ही है, एक इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन आपको देखने को मिलेगा इन चीजों में, कहीं पे एकदम इम्बैलेंस होके नहीं होगा। एवरेज 7 से 8 क्वेश्चन ही एक सब्जेक्ट को देखने को मिलेगा और 10 सब्जेक्ट हैं, तो ये बात भी आपको समझ के चलना। उसके बाद एग्रो फॉरेस्ट्री जिन लोग डालेंगे, क्योंकि देखिए कई लोगों को एडमिशन का दिक्कत होता है, आप 4 सब्जेक्ट में पेपर दे सकते हैं। कितने सब्जेक्ट में पेपर दे सकते हैं? 4 में। तो आप agriculture वाले कर सकते हैं, वो यदि हैं तो एक एबीएम में कर लीजिए, agriculture साइंस में कर लीजिए, एग्रो फॉरेस्ट्री में कर सकते हैं, इस टाइप का। जैसे ये एग्रो फॉरेस्ट्री का भी है, क्योंकि bhu का एग्रो फॉरेस्ट्री उतना बुरा नहीं है, यदि आपका एडमिशन नहीं है तो आप इसके भी क्राइटेरिया में, और फॉरेस्ट्री और एग्रो फॉरेस्ट्री की बात है, आप बेसिकली जो एग्रोनॉमी का पोर्शन है ना उसके आधार पे भी इसको कर सकते हैं, क्योंकि हम एग्रोनॉमी में जनरल agriculture में कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे कवर अप करते हैं। तो एक हो गया एग्री बिजनेस, दूसरा एग्री साइंस का, agriculture साइंस ये मेन है, और ये एग्रो फॉरेस्ट्री का। ठीक है, समझ में आ गया। फिर उसके बाद आपको बात करते हैं, आ, इसमें एक और इम्पोर्टेंट है जो आपको ध्यान में देना चाहिए, वो है सोइल वाला। कई लोग बॉटनी का भी करते हैं, if you are interested go to, you can go to the botany. अब इसमें सोइल साइंस वाला बता देता हूँ, सबसे लास्ट में आएगा, और प्लांट बायोटेक का।
तो यहाँ पे मैं प्लांट बायोटेक कर दूँ, ये है प्लांट बायोटेक का सिलेबस ये है। यदि प्लांट बायोटेक का देखते हैं सिलेबस का, तो वही बेसिक बायोलॉजी है। कई लोग साइंस लवर होते हैं ना, जो jrf प्लांट साइंस से कर रहे हैं, वो यहाँ को भी टारगेट कर सकते हैं। और सिलेबस छोटा सा है, लेकिन क्वेश्चन 75 क्वेश्चन यहीं से आएगा। ओके, इतने सिलेबस थे। उसके बाद है अपना सोल कंजर्वेशन वाला, तो ये देखिए सोल कंजर्वेशन ए से स्टार्ट। एक बात याद रखना, खोजने के लिए अल्फ़ाबेट का जरूर उपयोग करना, या मोबाइल या किसी भी जगह में है तो कंट्रोल फाइंड ऐप का उपयोग जरूर करना। यहाँ पे soil science and soil water conservation के लिए जो सिलेबस है वो ये है। तो मैं सुझाव दूंगा जो agriculture के हैं उनको agriculture साइंस पहला एक एग्जाम जरूर देना, उसके बाद में सोल एंड वाटर कंजर्वेशन का देना, एग्रोफॉरेस्ट्री का देना, और आपको यदि पसंद है प्लांट बायोटेक वाले हैं, जेनेटिक्स वाले हैं तो प्लांट बायोटेक का दे दीजिए, और एबीएम में करने का मन है तो एबीएम में कर दीजिए। एबीएम वहाँ का ठीक है, कम से कम bhu में हो जाता है तो कोई बुरा बात नहीं है। लेकिन ये जरूर याद रखना कि agroforestry, soil science and agriculture science है ना, ये तीनों का सिलेबस में आपको ज़्यादा अड़चन नहीं मिलेगा। और bhu का सोल एंड वाटर कंजर्वेशन और एग्रोफॉरेस्ट्री ठीक ठाक है, बहुत बच्चे पढ़ते हैं, डिग्री करते हैं उन सब्जेक्ट में, इसलिए आप इनके ऊपर में भी आप करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो उनका भी पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन आएगा, याद रखना, उनका भी एग्जाम डेट फ्लैट शेड्यूल होगा। तो उम्मीद है कि आपको जो सिलेबस है उसका भी एक झांकी मिल गया हम agriculture वालों के हिसाब से, ठीक है। एज लिमिट वगैरह में कोई ज़्यादा चक्कर नहीं होता, सारे बच्चे ऑलमोस्ट टाइम पे रहते हैं, एज पे रहते हैं, इसलिए ज़्यादा नहीं है। ये है रिजर्वेशन की बात, जो कई बच्चे ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करना चाहते हैं तो टेन परसेंट ऑलरेडी यहाँ पे है और इसका वो फ़ायदा उठा, उठा सकते हैं। ओबीसी वाले नॉन क्रीमी लेयर के हैं तो 27% तक उनको रिजर्वेशन है। बाकी S C F T certificate ready होनी चाहिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो, और ये सारा डिटेल यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। बाकी डिटेल एज यूजुअल है और कब तक का होना चाहिए वो सब लिखा है। तो थोड़े से जो कैटेगरी स्पेसिफिक आपको ना देख लेने चाहिए कि कब से सर्टिफिकेट आपके पास में होने चाहिए, वो इंडिविजुअल है, इसलिए मैं एक एक पे चर्चा करके बहुत ज़्यादा टाइम पास नहीं कर रहा हूँ, बोरिंग नहीं कर रहा हूँ। चले अब हम सीधे तौर पे चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, exam centre choice of city appendix one में, तो अपेंडिक्स वन है, इसको ध्यान में रखना। अब इस जगह में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो याद रखना, cities where the exam will be conducted are given in this appendix 1. While applying, candidates have to select a two city of their choice based on the permanent address and permanent present address. ये एक्चुअली में ये गजब का चीज है, ये जो थोड़ा सा अजीब है लेकिन है गजब का चीज। मतलब आ, क्या चीज बताता हूं मैं, देखिए जो कैंडिडेट है ना वो दो सिटी चूज कर सकता है। कितने सिटी?
Select two city of their choice अब based on their permanent address and present address. जो प्रेजेंट एड्रेस है अभी का, उस एड्रेस का भी चांस दिया गया है, लेकिन उनका इनडायरेक्टली ये कहना है कि जो परमानेंट एड्रेस है, ताकि इसका पता है क्यों, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे ऐसा नहीं दिल्ली भर दें, दिल्ली को जाएँ, फिर यहाँ के एग्जाम सेंटर है कहीं और देना पड़े उनको, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा दो सिटी किए हैं क्योंकि वो भी नहीं चाहते कि आपको इनकन्वीनियंस हो। जो भरे हो जिस सिटी को मैक्सिमम वो कोशिश करेंगे उसी सिटी में या उसी शहर में ही आपका एग्जाम हो जाए, दैट इज देयर थिंग. क्योंकि आप इसमें मान के चलिए मैक्सिमम जो है एक पर्टिकुलर शहर को या एरिया को चूज कर देते तो फिर उस जगह में लोड ज़्यादा हो जाता और मजबूरी में जो बाद में फॉर्म भरे उन बच्चों को दूसरे सिटी में अलॉट करना पड़ता। तो इसलिए उनसे बचने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि परमानेंट एड्रेस वाला जगह है ना, उसी पे ही आप चूज करें और इससे उनको मैनेजमेंट में आसान होगा, क्योंकि बच्चे बहुत सारे आ जाते हैं ना। और जहाँ तक बात है लिफ्ट का, तो ये अपेंडिक्स वन में हम लोग लिफ्ट को पूरे पूरे देखेंगे। तो एक बार मैं लिफ्ट में ही आपको बता के चलता हूँ। चलिए इसको हम खोजते हैं अपेंडिक्स वन को, और इसके लास्ट के तरफ में होगा अपेंडिक्स वन का, ओके, चॉइस ऑफ सिटी का। एनीवे वो देख लेंगे। अब आता है एडमिट कार्ड, ये बाद में एडमिट कार्ड आ जाएगा। कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पे आप चाहें तो नोट करके रख लीजिए, क्योंकि एग्जाम दे ही रहे हैं तो किसी डायरी में आप नोट करके रख लेना कि यदि कोई दिक्कत होता है तो क्या होगा कि आ, क्या करेंगे। एक बात <laughs> इन्होंने और अजीब कह दिया था कि no re exam would be conducted. पहले से कह दिया है कि कुछ भी गड़बड़ वगैरह नहीं होगा और हम लोग कोई री एग्जाम कंडक्ट नहीं करेंगे। तो प्रोबेबली उनका, उनके तरफ से चीज़ें क्लियर है, ठीक है। No candidate will be allowed to appear at the exam center on the date and the shift time, uh, other than that allotted to him her, uh, in admit card. मतलब किसी को भी आने जाने नहीं दिया जाएगा, ये बातें बेसिक बातें मेंशन है। ये जो है ना ये इंपॉर्टेंट है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन एक्चुअल में जो टाइम स्लॉट है काफी हद तक उन्होंने बना के रख दिया है कि कितने कितने टाइम है। तो जो शिफ्ट वन है नौ से दस पैंतालीस का है, बारह से दो टू थर्टी का है, तीन है। अब आपका कौन सा टाइम होगा ये डिपेंड करे किसमें, एडमिट कार्ड में। ये मोटे तौर पे आप रेडी रहिए कि भाई आपका एग्जाम का टाइम या तो ये टाइम होगा, या तो ये टाइम होगा, या तो ये टाइम होगा, और ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर कट है। हो सकता है कि सेम डे में, आ, सेम डे में, आ, एक एग्जाम इस दिन पड़ रहा है तो वो कोशिश करेंगे कि वो ऐसा ही करेंगे कि इस दिन जो पढ़ रहा है ना वो सेम इसी दिन इसी जगह में दूसरा भी नहीं पड़ेगा, वो ऐसा उनका डिजाइन रहेगा। आपने यदि जो भरा है फिर वो आपको अलॉट कैसे कर पाएँगे, आपने चार पेपर भर दिया और चार जो है उनमें से दो ऐसे हैं जो शिफ्ट वन में सेम डे पे सेम इसी टाइम पे पढ़ रहे हैं, तो ये नहीं होने वाला। You get the point? तो इसलिए घबराइए मत। यदि इस सेम डे में होगा तो इस, इस दिन होगा, ये फ्लैट वन में एक है तो हो सकता है कि दूसरा वाला शिफ्ट थ्री में हो, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो इसलिए घबराना भी नहीं है। टाइम वगैरह है, कब कब है, ये ये चार्ट जरूर याद रखना, इसको स्क्रीन शॉट के लेके रख लेना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि थ्रू आउट द टाइम आपको इसको हिसाब से ध्यान में रखना है, वो काम आएगा। अब आगे हम लोग चलते हैं। एक और बात भी है, रफ वर्क की बात है, इसके लिए भी कई बच्चे थोड़े से होते हैं। तो all calculation writing work is to be done only in the rough sheet provided. वहाँ पे एक पेपर देंगे, उसी में कई बार तो पेपर देते नहीं है, लेकिन कायदे से लिखा है कि रफ शीट दिया जाएगा और वहाँ पे कि कुछ करना है तो अपने को खुद को लेके नहीं जाना रहता है बाय ये के हिसाब से, ठीक है। अनफेयर मीन्स का पढ़ लेना कि क्या गलती से आपका हो जाता है तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा। डिस्प्ले आप आंसर की चैलेंज के लिए दो सौ रुपया आपको देना पड़ता है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है दो सौ रुपया पर क्वेश्चन। और मेरे हिसाब से अब इन्होंने ठीक किया है, इसमें ये क्या कर रहे हैं ये जान लीजिए कि जैसे आपको आंसर की इन्होंने डिस्प्ले कर दिया और आपको कोई बात लगता है कि ये तो थोड़े से अजीब हो रहा है, ये क्वेश्चन गलत जा रहा है और आपको इसको क्लेम करना है, तो पहले ये एक हज़ार था, मैंने तो देखा है दो हज़ार भी एक क्वेश्चन पे। और आईसीआर ने तो ऐसा जो आंसर की चैलेंज की बात किया था उसमें ये तक भी कर दिया था कि एक हज़ार रुपया पर क्वेश्चन भी था और क्वेश्चन ही नहीं दे रहा था, तो ये तो गलत है ना। क्वेश्चन आप देखोगे नहीं तो गलत है या सही है वो कैसे करोगे? ये कैसे हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा था ना, ओके। तो ये चीजें आपने देखा। तो अभी क्या है, ये इजी है थोड़ा सा, टू हंड्रेड रुपीज पर क्वेश्चन, ये प्रोसेसिंग चार्ज है कि क्वेश्चन का प्रोसेसिंग, तो ये ठीक है। यदि आपको गलत लगता है तो दो सौ रुपया देकर, क्योंकि एडमिशन के लिए तो एक एक क्वेश्चन भी मैटर करता है ना, यदि आपके एक क्वेश्चन से आगे पीछे हो जाता है तो कोशिश करेंगे। और ये मार्किंग स्कीम पहले से हमने देखा, डिस्कस किया है, इस तरह से ये इंपॉर्टेंट एरिया है। कब इवालुएट होगा डिटेल लिखा है। एक सरसरी तौर से हमने इन चीज़ों को देख रखा ना तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि भाई हमारे पूरे उसमें क्या क्या है। ऑलमोस्ट ये देश भर के एग्जाम है तो सब चीज़ें क्लियर कट लिख दिया गया है। हम सीधा चलेंगे फॉर्म भरने पे। सर्टिफिकेट का फॉर्मेट भी लास्ट में दिया हुआ है और कोड को देख लेते हैं एग्जाम सेंटर का।
इसी में थोड़ा सा मैं जल्दी करता हूँ इसको। ये देखिए, list of exam city for CUET PG 2024। इसमें एक्चुअली में मैं आपको बता के चल रहा हूँ एग्जाम सेंटर, तो स्टेट एक तरफ है और दूसरा ये, ये कोड आपको इम्पोर्टेंट है और वैसे भी वो पिक हो जाता है, लेकिन क्या है कि आपको एक बार देख लेना चाहिए कि आपका शहर क्या है और आपका शहर में आप जहाँ के भी हैं उस जगह को ये फॉर्म भरते समय में ना ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखना। ओके, ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखना कि कहाँ का आपको करना है, क्योंकि सिंपल है, जैसे आप उड़ीसा के हैं और भद्रा का आपका एरिया है और ये है, इस तरह से कोड को ओ आर, तो ये नंबर दिया गया है, कोड के हिसाब से आप चीज़ों को समझ सकते हैं, कर सकते हैं। ये नंबर उन्होंने संभल के अपने कोड के हिसाब से तैयार किया हुआ है और यहाँ पे फिर रखा है। लंबे हैं कोड क्योंकि बहुत सारे सिटी पर रखे गए हैं, 324 एग्जाम सिटी सेंटर है। नेट बैंकिंग पेमेंट का कितना चार्ज लगेगा ये आपका वो नहीं हो, पैसा कटेगा ही। आ, ये है इधर। उसके बाद में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, इसका गाइडलाइंस है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है एक बार गो थ्रू करने के लिए। Procedure for appearing in the computer based test, जब आप एग्जाम में जाएंगे लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपको दिया जा चुका होगा, आप उसको यहाँ पे ऐसे डालेंगे, उसके बाद है वो वेलकम स्क्रीन आ जाएगा। वेलकम स्क्रीन आने के बाद में ना जनरल इंस्ट्रक्शन आ जाएगा कि आपको क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है। ये एक बार आप पहले से पढ़ लेना कि 1 2 3 4 5 का क्या मतलब है, कि इससे आपको ना प्रैक्टिस हो जाता है। वैसे तो मॉक टेस्ट वो देंगे तो मॉक टेस्ट पे है। सेव एंड नेक्स्ट करना होता है, mark for review and next to save करना पड़ता है ना वहाँ पे टिक टिक करके, वो आप प्रैक्टिस हो जाएगा। आंसरिंग ए क्वेश्चन, फिर सीधा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आया रहेगा, उसको आंसरिंग करना है, ठीक है। इतनी सी बात लिखा हुआ है वहाँ पे। आ, कितने क्वेश्चन आपने देखे हैं, कितने का आंसर नहीं किया है, कितने का आंसर किया है, ये सब चीज़ें वहाँ पे मेंशन रहेगा। कई लोग फ्रेशर हैं, इस तरह से आ, ये भी नेविगेशन भी रहेगा, ये क्वेश्चन नंबर को दर्शाता है, किसको आप कर चुके हैं, नहीं किए हैं, आ, किसको आप छोड़ दिए हैं, ये सब यहाँ पे कलर के हिसाब से और वो के हिसाब से मेंशन रहेगा, ठीक है। तो ये डिटेल है, रफ वर्क की बात ऑलरेडी हो रखा था। अब है जो रेप्लिका ऑफ CUET 2024 एग्जामिनेशन, तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन बुलेटिन आपको मिल गया और इंफॉर्मेशन बुलेटिन की बात कर रहे हैं, ये डिटेल्स सारी चीज़ें यहाँ पे है। सीधे तौर पे चलते हैं, जब आप फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे मेनली क्या क्या आता है। तो बेसिकली यदि आप देखते हैं, यहाँ पे मैं ऊपर बता के चल रहा हूँ कि फॉर्म भरते हैं तो कहाँ से स्टार्ट होगा, क्या है।
आ, स्टार्ट होगा जो फॉर्म भरना वगैरह का, वो यहाँ से स्टार्ट होगा। जब आप Samarth P G C U T dot Samarth dot A C in में जाते हैं और ये मेन पे जाता है तो यहाँ पे साइन इन और रजिस्टर है लास्ट में। तो यहाँ पे जो ऊपर में ये रजिस्टर्ड है, इस रजिस्टर में ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से मेन भरना आता है। ये सामने में ही डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिया गया है। ये इसलिए दिया गया है कि वो सामने वाला चाहता है कि आपके पास समय है तो ये जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन जिसका हमने जिक्र किया उसको एक बार आप पढ़ ही लो। आ, ये वेबसाइट तो भूलना ही मत, ये सरकारी वेबसाइट है, इसी जगह में ही सारा काम होगा, इसी जगह के तो कोई, क्योंकि आजकल कभी भी क्या होता है ना, फेक साइट बना देते हैं टेम्पररी, ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा बच के रहना और इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लेना। आ, वहाँ इंस्ट्रक्शन साफ साफ लिखा है। उसके बाद में इस जगह से आपको स्टार्ट करना है। ये सब पढ़ने के बावजूद सब फीस वगैरह भी रेडी कर लेना कि भाई कितना कितना लगेगा। दो के लिए बारह सौ, एडिशनल के लिए छः सौ, जनरल है तो ओबीसी के लिए एक हज़ार और एडिशनल के लिए पाँच सौ। तो ये है, जब आप सब डिटेल को पढ़ लोगे और यहाँ पे सब लिखा हुआ है कि पासवर्ड, एक बात याद रखना, पासवर्ड के भी बारे में लिखा गया है कि पासवर्ड में कैसे सेट करेंगे, अल्फ़ाबेट क्या क्या होना चाहिए, ऑलमोस्ट मोटे मोटे तौर पे यहाँ पे मेंशन है, न्यूमेरिक वैल्यू है इसी हिसाब से। तो मेरे हिसाब से भले डिटेल आप ऊपर में ना पढ़ पाओ, लेकिन इनको एक बार गो थ्रू जरूर कर लेना। आ, हिंदी में है तो इसको अंग्रेजी में है तो हिंदी में भी कन्वर्ट कर सकते हो। अब मेन स्टार्ट होता है यहाँ से, और यहाँ से क्लिक करोगे तो आपको इस तरह से फॉर्म खुलेगा और आपको डिटेल भरना पड़ेगा। सबसे पहले तीन स्टेप ही हैं, कोई ज़्यादा स्टेप नहीं है। अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, दूसरा है फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और तीसरा है पे एग्जामिनेशन फी। तो शुरू में रजिस्ट्रेशन आप करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे नाम डालना है, फादर नाम डालना है, मदर नाम डालना है, और ये नेम किसके आधार पे हो, क्लास टेन का सर्टिफिकेट को ही मेनली ध्यान में रख के चलना चाहिए, ये नाम वगैरह डालने पे, ठीक है। फिर जो सर्टिफिकेट का में बर्थ है, बर्थ डेट है, उसी को यहाँ पे भरिए, आपका मेल, जेंडर, नेशनलिटी डालिए। उसके बाद उसी में आगे इंडियन टाइप, आ, इस इंडियन टाइप आईडी कार्ड है, स्कूल आईडी कार्ड है या जो भी है, वैलिड आइडेंटिफिकेशन कार्ड, जो आईडी कार्ड है ना, यहाँ पे लोग आधार डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। फिर यह है प्रेजेंट एड्रेस, वर्तमान में एड्रेस क्या है, तो ये वर्तमान में एड्रेस मायने करता है क्योंकि अभी वहीं पे होना, तो ये एड्रेस सही से भरिए, पिन कोड सही से डालिए क्योंकि वो पिन कोड इंपॉर्टेंट है। पिन कोड हरियाणा मतलब स्टेट और जिला, ये दोनों इंपॉर्टेंट होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जिसपे बिल्कुल आप गलती नहीं कर सकते तो वो है ये वाला ईमेल एड्रेस पे। और मैं एक चीज़ हैरानी मान रहा हूँ, जो कि हैरानी मुझे मानना चाहिए बिल्कुल, और मैं सरकार के ऊपर मैं वो ये कर रहा हूँ। देखिए ये, ये जो है ना इंफॉर्मेशन बुलेटिन है वो किसका है, सरकार के तरफ है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एनटीए जिसके अंतर्गत में आता है। आप सोच के देखो कि वो स्क्रीनशॉट लेकर के ये डाले हैं, ये फोटो पीपीएफ PDF में, और इधर पे जो बगल में आ रहा है ना वो आ रहा है एक्टिवेट विंडोज। मतलब इसका मतलब यह है कि उन्होंने खरीद के विंडो यूज नहीं कर रहे हैं, सरकारी संस्था, वो पायरेटेड वहाँ पे लगा हुआ है, या उनका जो विंडोज है ना वो, वो हो गया है, एक्सपायर हो गया है, मतलब वो पुराना वाला ही है। तो ये गलत है ना, सरकारी संस्था नहीं कर सकते जनरली। और जनरली वो क्या होता है ना, वो फिर, अ, कंपनी है वो क्लेम कर देते हैं, क्योंकि नॉर्मल आदमी यूज कर सकता है, सरकारी नहीं यूज करता, ठीक है। तो इन्होंने इस चीज़ को ध्यान नहीं दिया और सब जगह में activate window go setting to activate आ रहा है। अ, ये एक, अ, वजह होता है। लेकिन एक बात ये भी रहता है, इसका एक और भी वजह होता है, कई बार वो फॉर्मेट किए रहते हैं ना और एक्टिवेट नहीं किए रहते तो ये भी हो जाता है, लेकिन जनरली ये पायरेसी का सिंबल होता है। तो ये ईमेल एड्रेस है ना वो गलत मत डालिए और दो दो बार भरवाया जाएगा। मोबाइल नंबर गलत मत भरना, मोबाइल नंबर कंफर्म करना, सही से करना, यही दो मेन होता है। एक अल्टरनेट नंबर जरूर देना, अल्टरनेट नंबर भी देना जरूरी है, क्योंकि गलती हो गया तो अल्टरनेट नंबर का सहारा मिल सकता है। लेकिन ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर 10 बार देखना, सही से भरना, वर्किंग ईमेल आईडी, वर्किंग, आ, ये देना, ये इंपॉर्टेंट है। एमएससी वाले बच्चे तो कर ही जाते हैं। अब जो, आ, परमानेंट एड्रेस है ये कई लोगों का सेम है तो वहाँ क्लिक कर दें, और इस जगह में ये जो जगह है हाउस नंबर है, यदि सेम जगह है उसी जगह में और आपको परमानेंट नहीं चाहिए तो कर दें, अदरवाइज आप परमानेंट को कर सकते हो। परमानेंट मतलब आपको लगता है एग्जाम देने के लिए कहीं वहाँ जाना है तो you can put this one, ठीक है। और यदि सेम है परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस तो आप क्लिक कर दीजिए, आपको भरने की जरूरत नहीं पड़ेगा। फिर आता है चूज द पासवर्ड। ये पासवर्ड की गाइडलाइंस मैंने पहले बता दिया था, ये है पासवर्ड की गाइडलाइंस, इसको एक बार आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना। देखिए कम से कम एक अपर हो, दूसरा है लोअर केस हो, एक नंबर जरूर हो, एक स्पेशल करेक्टर इनमें से एट द रेट ये सब होना चाहिए, और कम से कम 8 से 13 करेक्टर हो। ये आप पहले से ही बना लो कि ये करूँगा, आपको बार बार चे-, चेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे जैसे आपने ये जो इस जो हमारे ये जो डिस्कशन में जो जो भी डिटेल आपने देखा है तो वो आप पहले से रेडी कर लो, एक कागज में लिख लो कि भैया ये मैं करने वाला हूँ, या सॉफ्ट कॉपी में बना लो ताकि वहाँ पे पेस्ट कर सको। कई कई बार पेस्ट नहीं होता है तो बढ़िया से आप उसको ना लिख लो कि मुझे ये फॉर्मेशन चाहिए, और ये जो मैं आपको बता के चल रहा हूँ ये सब चाहिए रहता है। देखिए सिक्योरिटी क्वेश्चन है, what is your neighbours का पेट नेम, तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चन है आपका स्कूल नेम, ओल्ड नेम, इस तरह के ऑप्शन आते हैं। और एक बार इसको जब भरेंगे तो पर भी मैं आपको बता के चलूंगा। सिक्योरिटी आंसर यहाँ पे, उसके बाद है सिक्योरिटी पिन, सिक्योरिटी पिन है ये जनरली आपको इसी पॉइंट को यहाँ पे डालना है और फिर कर देना है सबमिट।
जैसे ही सबमिट करेंगे वो जमा हो गया और आपको एक फॉर्म आ जाएगा, वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म नंबर होगा। तो अब रिव्यू करना है तो रिव्यू अभी जमा करने के पहले रिव्यू आएगा, सॉरी रिव्यू करेंगे तो नाम, गांव, जो भी आपने बेसिक इंफॉर्मेशन भरा हुआ है ना, वो सब के सब यहाँ पे आएगा। कोई गलती है तो चेक कर लेना, और चेक करने के बाद में आप सीधा करोगे। आ, ये जरूर है, ये स्पेशली की चेक लिस्ट है, इसको स्पेशल रखा गया है भाई, जो गलती नहीं कर सकते। क्या चीज गलती नहीं कर सकते किसी भी सूरत में? अपना नाम, date of birth, father नाम, mother name, email ID, mobile number, present address, permanent address, और इनको सही भरे हो तो बाकी चल एक बार के लिए चल जाएगा। तो हियर बाई टिक करिए और सबमिट करिए। सबमिट करेंगे तो फिर आपको आएगा एक ओटीपी, और ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे डालोगे। ओटीपी को डालने के बाद में आप सबमिट करोगे तो सबमिट करने के बाद में आपका वो सबमिट हो जाएगा। और अब रजिस्ट्रेशन ओटीपी आएगा, इस जगह में देखिए ये ओटीपी आ गया। इस ओटीपी को आप डालते हैं और ये जो कोड है इसको यहाँ डालते हैं। ये जो है ओटीपी आता है, 11-12 मिनट रहेगा, 11-12 मिनट यहाँ पे रहेगा। और इस जगह में क्या है, ओटीपी आप डालेंगे, ये, ये जो कोड है इसको डालेंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। ओटीपी नहीं आया है तो, अ, सेंड द वेरिफिकेशन. अब ये ओटीपी है मोस्टली मोबाइल नंबर में आता है, लेकिन हो सकता है कि ये फैसिलिटी दें कि ईमेल आईडी में भी आ जाए, तो वो ईमेल आईडी में भी आ सकता है उधर पे, याद रखें क्योंकि आपने दिया है उधर पे ईमेल आईडी। तो अब आ गया एप्लीकेशन का डिटेल वहां पे। आगे एप्लीकेशन का पहला चरण पूरा, एप्लीकेशन का दूसरा स्टेप पूरा में देखो जो जो इंफॉर्मेशन, खुद का नाम, फादर का नाम, मदर का नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस भरे हो तो वो सब ऑलरेडी यहाँ पे आएगा। अब केवल और केवल आपका कुछ और बेसिक इंफॉर्मेशन है उसको अपग्रेड करने की बात है। तो नाम को चेक कर लो, डेट ऑफ बर्थ को एक बार आगे पीछे देख लो। ये जो प्रेजेंट, अ, पर्सनल डिटेल है ना, इसको कुछ अपग्रेड करना है तो उसको अपग्रेड करो। इनमें बहुत सारे चीजें ऑटोमेटिकली पिक हो जाएगा। नाम, फादर का नेम, मदर का नेम, उसको यहाँ पे अलग से भरना नहीं पड़ेगा। जैसे फादर का नाम वहां से पिक हो जाएगा, लेकिन फादर का क्वालिफिकेशन क्या है यहाँ से, फादर की क्वालिफिकेशन, मदर की क्वालिफिकेशन, एक्स्ट्रा बातें यहाँ पे है जो वहां पे भरे, लेकिन इनमें जो चीजें हैं मोस्टली एक्स्ट्रा बातें हैं। एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, वो है medium of study in qualifying examination, किस माध्यम में आप बैठ रहे हो और क्या है वो चीजें, और फिर मोटे तौर पे ये सब चीजें वही है जो वहां से निकला था। तो इनमें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, पढ़ पढ़ के आप भर सकते हो। नीचे में अदर कोटा कैटेगरी में 90% लोगों के लिए नो नो ही रहता है, नॉट एप्लीकेबल।
ठीक है। अब जैसे ही आप इसको एक बार रिव्यू करोगे और ये स्टेप है, पर्सनल डिटेल के बाद educational detail, examination centre detail, university detail, ये सब चीज़ें भरा भरा के चलता है एक एक करके। ये आपने डिटेल भरा और डिटेल भरने के बाद में proceed to the next section, ये अगले सेक्शन के लिए आप क्लिक करोगे तो अब आपका आएगा एजुकेशनल डिटेल। पहला क्या था? पर्सनल डिटेल, दूसरा क्या आएगा? एजुकेशनल डिटेल। एजुकेशनल डिटेल में आपका रिजल्ट स्टेटस कौन से में, टेंथ में क्या था, उसके बाद में बार बारहवीं में क्या था, अंडर ग्रेजुएट में क्या था, या ये सब चीज़ें आपको भरना है। तो सबसे ज़्यादा टाइम कौन सा लेने वाला है? यही वाला सेक्शन, ये जो अंडर ग्रेजुएट, ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्योंकि आपके पास दसवीं के सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इनमें जो जो पूछा जाता है वो डाटा आपको ना पहले से क्या करना है, आ, इन चीज़ों को भरना है, ठीक है, आराम से। यही सबसे ज़्यादा समय लेगा। आ, यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट तक का डिटेल आपको भरना है और सेव करना है। अब देखो पर्सनल डिटेल हो गया, एजुकेशनल डिटेल हो गया, अब एग्जाम सेंटर चूज करना है। तो उसके पहले जब आप एजुकेशनल डिटेल को क्लिक करोगे तो यहाँ रिव्यू आएगा कि भाई देख लो आपका कोई चीज़ गलत तो नहीं है, और ये आपको लगा कि सही है तो फिर आगे इसको आप प्रोसीड टू नेक्स्ट करेंगे। प्रोसीड टू नेक्स्ट करेंगे तो अब आपको पूछा जाएगा एग्जाम सेंटर सिलेक्शन के लिए, और ये आप पहले से नोट करके रखिए, दो भरना है। स्टेट चूज कर लीजिए और सिटी चूज कर लीजिए, स्टेट चूज कर लीजिए, सिटी चूज कर लीजिए। कोड की वो अपने आप पिक कर लेगा, कोड भरने की जरूरत नहीं है। आ गया ना बात समझ में? तो ये हो गया, आ, ये है। फिर इसको रिव्यू कर लीजिए, जैसे हरियाणा का फरीदाबाद, हिमाचल प्रदेश का सोलन इसने चूज किया है तो चूज कर लीजिए अपने नीट के आधार पे। फिर प्रोसीड टू सिलेक्शन। अब अगला क्या आने वाला है, यूनिवर्सिटी या प्रोग्राम सिलेक्शन का आने वाला है, प्रोग्राम सिलेक्शन का। तो देखिए ये जो जगह है इसी में बच्चों को दिक्कत आ रहा था, और ये स्टेप कौन सा स्टेप है, बेसिकली चौथा स्टेप, चौथा यूनिवर्सिटी स्टेप है, इसको हमेशा याद रखना। साफ इसमें लिखा है कि देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप यूनिवर्सिटी लेंगे और यूनिवर्सिटी में किस यूनिवर्सिटी के कौन से कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं ये एक ऐड करेंगे। इस तरह से आप ऐड करते चले जाएंगे, जो जो भी आप ऐड कर सकते हैं ना कीजिए, जहां जहां पे आप एलिजिबिलिटी है वो। अब एक सवाल ये है जो इसी में मायने करता है, जो आपको समय देके पढ़ना चाहिए। देखो मैं बता देता हूं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है सबके लिए समझने के लिए। कैसे, जब आप यूनिवर्सिटी चूज करोगे और यहाँ पे जो कोर्स या प्रोग्राम चूज करोगे तो आपको उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है वो चूज करने के बाद यहाँ पे एपीआर हो जाएगा। लेकिन पहले से देखना है तो वापिस जो C U T P G Samarth dot A C dot in के वेबसाइट पे जाते हैं ना, तो सबसे ऊपर में आपको यूनिवर्सिटी दिखाई देगा इस जगह में।
और यूनिवर्सिटी ऐसा चूज करेंगे तो जैसे मान के चले यहाँ यूनिवर्सिटी है जो पार्टिसिपेट कर रहा है, ये पहले bhu वाला भी गायब था, यहाँ से मेंशन नहीं था, तो आप इस पे चूज करोगे। अब ये आया, अब इस जगह में इतने सारे कोर्स हैं, आपको कंफ्यूजन होगा, तो पहले एलिजिबिलिटी भी जान लीजिए। और इसके लिए जैसे उधर पे कोड आपका तो मैंने नोट करवा दिया था कि कौन से कोड आप करोगे नोट, agriculture साइंस है तो इसमें मैं जैसे कोड को टाइप करो या agriculture साइंस, कंट्रोल एफ किया और agriculture साइंस पे आया और agriculture साइंस ये देखिए, तो एमएससी agriculture साइंस जिसका कोड वही मैच कर रहा है S C Q P zero one, ये agriculture साइंस का है। तो इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए ये डिटेल लिखा हुआ है और ये इंपॉर्टेंट है, कई लोग नहीं जानते तो इसमें गड़बड़ी कर देते हैं। हाँ, agriculture साइंस वालों का नहीं है ये, जो विद्यार्थी हैं वो agriculture साइंस का ये कोड देखो, ये जरूर याद रखना। एक bhu में जो लोग टारगेट कर रहे हैं तो bhu का तीन जरूर भर सकते हो, एक agriculture साइंस और इसके लिए ये कोड है और ये इसका क्वालिफिकेशन डिटेल है, इसको एक बार गो थ्रू कर लेना। इसके बाद सोइल साइंस और इसका कोड है ये क्यू और ये वाला डिटेल देख लेना। एक और है, कुछ लोग एमबीए करना चाहते हैं तो bhu के इस वाले कोड को जरूर कर लें, मास्टर ऑफ एग्री बिजनेसमैन, ये शुरू का सी ओ क्यू पी वन, इसका डिटेल ये है कि आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। यहीं पे मैंने bhu के लिए एक और आपको प्रीफर किया था, वो था एग्रो फॉरेस्ट्री, ठीक है। तो एग्रो फॉरेस्ट्री का ये है S Q P zero two और ये क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन के हिसाब से दिक्कत नहीं है। एक और मैंने कहा था, वो कहा था प्लांट बायोटेक का, तो प्लांट बायोटेक bhu का S C Q P two और ये है, ये समझ में आ गया। अब इसके अतिरिक्त कुछ बच्चे हैं जो कि और भी यूनिवर्सिटी के लिए जाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी बता देता हूं कि ये तो bhu को मेन टारगेट रख के हो गया। चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, हाँ चलिए यहाँ पे हम यूनिवर्सिटी पे वापस आते हैं। यूनिवर्सिटी में bhu का एडमिशन करना चाहते हैं तो ये मैंने बता दिया। आप जानते हैं कि बहुत सारे विद्यार्थी हैं एक दो और यूनिवर्सिटी को प्रीफर करते हैं थ्रू द CUET PG, और कोड इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोड से पता चलेगा कि आपको एक्स्ट्रा एग्जाम देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा। जैसे मैं आपको बताता हूं, शांति निकेतन में एक agriculture का होता है तो उसका रुकिए, या अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का, वहां पे भी agriculture होता है, तो आ, आ?
नहीं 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 है वहाँ पे।
इसमें नहीं है, हाँ तो ठीक है, इसमें
यहाँ पे है पर उसमें agriculture नहीं होता है।
एमएससी का एक मिनट, यूनिवर्सिटी को देख लेते हैं, यूनिवर्सिटी को चूज कर यहाँ पे देख लेते हैं। आप गढ़वाल का देख लेते हैं, ठीक है, वहाँ का आसान है। या फिर आप ये जो भीमराव अंबेडकर है, अलग अलग जगह में है, कोई सभी जिसको agriculture के हिसाब से उत्तराखंड वाला देख लेते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा है यहाँ पे है, क्योंकि सेंट्रल यूनिवर्सिटी बहुत सारे हैं और क्योंकि यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी का नेम है, यूनिवर्सिटी का नाम को आप थोड़े से प्रॉपरली पहचानेंगे। ये डीयू है और मैं आपको बता दूं agriculture के हिसाब से किसको प्रीफर करना चाहिए आपको, ठीक है। CUET PG स्टेट यूनिवर्सिटी है यहाँ पे। तो पहले सेंट्रल का लिफ्ट देख लेते हैं कि सेंट्रल में कौन कौन से आ गए हैं। एक तो हमने bhu को देख लिया, ठीक है, थोड़ा सा लंबा जाने वाला है। बहुत लोग ये वाला भी डालते हैं, बाबा साहेब अंबेडकर यूनिवर्सिटी, ये यूनिवर्सिटी, ठीक है। और सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ आंध्र प्रदेश है। agriculture के हिसाब से bhu के अतिरिक्त और कौन कौन से है, झारखंड, कश्मीर, केरला, उड़ीसा और सेंट्रल यूनिवर्सिटी ये है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, नेहरू टूरिज्म, महात्मा गांधी मणिपुर, नालंदा, मैं वहाँ का सेंट्रल यूनिवर्सिटी देख रहा था। सिक्किम हो गया, तेजपुर, पौंडीचेरी, त्रिपुरा यूनिवर्सिटी। आ, इस बार कम है। आ, ये तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का भी नहीं दिखा, नहीं है ना, अब शायद वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, लग रहा है वो। यही मैं आपको बताने वाला था। जैसे इसमें शांति निकेतन का भी नहीं दिखा मुझे, हाँ इसमें शांति निकेतन का भी नाम नहीं दिखा। bhu तो अभी आ गया है लेकिन शांति निकेतन का नहीं है। और गढ़वाल यूनिवर्सिटी भी नहीं पार्टिसिपेट कर रहे क्या इसके थ्रू? कई सारे जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ना वो शायद इसमें से थोड़े हटे हैं, स्टेट यूनिवर्सिटी हैं वो इनमें से पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
Excuse me sir.
हाँ जी,
Sir horticulture के लिए एमएससी हॉर्टिकल्चर के लिए।
हाँ देख रहे हैं, उसी को देख रहे हैं, ठीक है, वो, वो भी बता दूंगा आपको। पहले तो मेन तो bhu है, ओके, तो bhu के हिसाब से देखा हमने। तो जैसे हमने देखा था कि bhu के लिए, अब bhu में तो आपने agriculture कौन कौन से है जानते हैं, कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं। जब भी फॉर्म भरते समय में यहाँ पे प्रोग्राम और सिलेक्शन आएगा तो bhu भरोगे, फिर agriculture साइंस भरोगे, agriculture वाले, फिर bhu भरोगे, एग्रो फॉरेस्ट्री भरोगे, bhu भरोगे, सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन भरोगे, bhu भरोगे, प्लांट बायोटेक, इस तरह का चूज कर लोगे और जिसका जिसका भरे उसका एग्जाम आपके आएगा और उसी के एग्जाम के हिसाब से आप दोगे। You get the point. जो चीजें सेम होगा, agriculture साइंस का होगा सेम, तो डबल पैसा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आप चूज करोगे वो चीजों को और फिर आपको और लगता है कि इसके अतिरिक्त कहाँ और agriculture होता है, तो उसके लिए वापस आप P G C U T Samarth dot A C के साइट पे जाएंगे और इस साइट पे जाने के बाद में ना आप ऊपर में ये सिलेबस यूनिवर्सिटी के बाद कोर्स में जाएंगे। कोर्स में ऐसे क्लिक करने के बाद ये आएगा, इस जगह में आप agriculture भरेंगे, agriculture का। तो agriculture भरने के बाद में आपको ये दिखाई देगा, agriculture टाइप करने के बाद कि कहाँ कहाँ मतलब agriculture का और courses है और यूनिवर्सिटी का नाम, डिग्री और agriculture और ये कौन से परीक्षा, ये इंपॉर्टेंट चीज है फॉर्म भरने के पहले, ये जरूर नोट करना है सबको। क्या नोट करना है, याद करना। देखो जैसे फॉर एग्जांपल है, आप S C Q P zero one note कर लो, S C Q P zero one का परीक्षा देते हैं तो केवल bhu के लिए नहीं होगा, कहाँ के लिए होगा, वो एमिटी यूनिवर्सिटी के लिए भी होगा। यदि आप जाना चाहते हैं तो वो प्राइवेट है, पैसा लेता है। अब इसी में मैं आपको बताना चाहूंगा, इसी को मैंने कॉपी किया और फाइंड करता हूं तो ये सत्ताईस जगह में है, ये, ये कोड सत्ताईस जगह में है। मतलब आप ये जो परीक्षा दोगे, कितना रुपया दोगे इसके लिए, पाँच सौ रुपया, और पचहत्तर क्वेश्चन आएगा। और कायदे से ये एमिटी यूनिवर्सिटी नोएडा के लिए भी एलिजिबल है, ये, ये अलग-अलग, अ, जगह के लिए। अब बताता हूँ मैं, ये भगवंत यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल है और ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी जिसको हम सोआ कहते हैं, मो-, मो-, most probably central Centurion university आप यस अलग है, वो सेंट-, सेंचुरियन अलग है। यह उड़ीसा में है, बहुत प्राइवेट में बच्चे यहाँ पे जाते हैं। से-, सेंचुरियन का भी एक और है, मतलब यहाँ पे यूनिवर्सिटी का आप देख सकते हो, जीडी गोयनका में भी एमएससी कर सकते हो, ठीक है ना, इसी एग्जाम के थ्रू, इसी परीक्षा के थ्रू। लेकिन चूंकि प्राइवेट है तो कई लोग नहीं जाना चाहेंगे। अब वो ये लिफ्ट आपको पता होना चाहिए कि प्राइवेट है या क्या है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे, ये देखेंगे, अब ये तो यूनिवर्सिटी बहुत सारे इसमें से प्राइवेट हैं, ये परीक्षा कहाँ कहाँ पे एप्लीकेबल हो रहा है ये इंपॉर्टेंट है। ये देखिए एफ जी टी मैक्सिमम यहाँ पे प्राइवेट है, ये एक प्रॉब्लम है। मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि इसमें agriculture वालों के लिए कोई ढंग से यूनिवर्सिटी मिल जाए जिसके बारे में मैं मेंशन कर दूं। एफ जी टी यूनिवर्सिटी है, उसने तो इस कोड में हर डिग्री में ले रहा है इसी कोड से, आ, agriculture में, एग्रोनॉमी में। और, आ, मैं देख रहा हूँ कि जो गवर्नमेंट है, अब वेरी अनफॉर्चुनेटली जो मेरा फैक्ट सही था कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी ही इस कोड से ले रहे हैं एडमिशन, bhu को छोड़ के बाकी कोई नहीं ले रहा है। तो फिर और बाकी का भर के भी क्या फायदा है agriculture साइंस से। और यदि आपको agriculture एग्रो और किसी का कोड याद है आपको, क्या एग्रो फॉरेस्ट्री का कोड है, तो एग्रो फॉरेस्ट्री यहाँ पे डालते हैं, एग्रो और फॉरेस्ट्री, या एग्रो फॉरेस्ट्री। इसका कोड आपको याद है कि एग्रो फॉरेस्ट्री के लिए कितना बताया था? वो कोड वो कोड भी यहाँ पे डालेंगे तो भी आ जाएगा। फॉरेस्ट्री लिखता हूँ, रुकिए। तो अब देखिए फॉरेस्ट्री में ये कोड है, आप नोट कर लो प्लीज, जरूरत पड़ेगा। तो ये है फॉरेस्ट्री का। यदि आप इस कोड को मैं डालता हूँ कि फॉरेस्ट्री फॉरेस्ट्री का आपका कहाँ पे यूज हो जाएगा, तो उसका क्या सीन है, ये कोड से तो पिक नहीं हो रहा है, फॉरेस्ट्री से पिक हो रहा है कि सेम कोड होगा तो देख लेंगे। फॉरेस्ट्री का परीक्षा दोगे वो bhu में काम आ जाएगा, पी जीरो टू और कहीं पे है क्या उसका? हाँ, तीन जगह में फॉरेस्ट्री का काम आएगा, एक मेवाड़ यूनिवर्सिटी में और दूसरा है आरएनबी ग्लोबल यूनिवर्सिटी में। मतलब वो केवल bhu के अतिरिक्त बाकी दोनों यूनिवर्सिटी बेकार हैं एग्रो फॉरेस्ट्री का जो परीक्षा दोगे वो। और तीसरा हमने कहा था सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन के यदि देते हो तो, तो सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन यही था ना। तो सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन ये तो इंजीनियरिंग वाला आ गया bhu का, कंजर्वेशन ही लिख देता हूँ तो कंजर्वेशन से पिक हो जाना चाहिए, कीवर्ड ही डालना है कंजर्वेशन। ये देखिए तो इसका है पी को ट्वेंटी सिक्स और ये कहाँ कहाँ है कोड देखते हैं। ये कोड चार जगह, यदि आप bhu का सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन करते हैं तो Mewar university, RNB global university, FGT university में भी सोइल एंड वाटर कंजर्वेशन है, लेकिन यहाँ जाके मिलेगा क्या? नहीं है तो आप चले जा सकते हैं, डिग्री लेना है तो। लेकिन मैं आपको क्या बता रहा था, agriculture साइंस का पेपर देते हैं bhu का जिसका कोड जीरो वन है, तो कहाँ कहाँ काम आएगा, छब्बीस जगह के एडमिशन में काम आएगा, सत्ताईस जगह में। और फॉरेस्ट्री का पेपर दोगे तो कितने जगह में काम आएगा, तीन जगह में। यदि काम लेना चाहते हो, वैसे कोई काम का है नहीं लेकिन ले सकते हो। ऐसे भी क्या है ये इस जगह का, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी में आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो you can go, otherwise option है। यदि सरकारी इंस्टीट्यूशन agriculture में सरकारी इंस्टीट्यूशन ठीक डेवलप है तो आप उनके लिए इसका प्रीफर कर सकते हो। I am not saying they are bad, but क्या है कि आपके प्रेफरेंस के ऊपर भी है, लेकिन ज़्यादातर agriculture के बच्चे सरकारी संस्थान को प्रीफर करते हैं। तो जो पेपर दिए हैं उसका, और भाई इस पेपर के अतिरिक्त और क्या ही दे लोगे, क्या ही इसमें है, तो आप यही मान के चलो कि bhu वापस आ गया, आ, हाथ पकड़ के मनाए होंगे कि चलिए आप नहीं रहोगे तो कौन बच्चा agriculture का पेपर देगा, तो agriculture के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, वैसे भी ओवरऑल भी इंपॉर्टेंट है। अब बाकी लोग छोड़ दिए हैं, हो सकता है उनको मजा नहीं आया कि ये जो है ना आ, मिक्स हो गया है CUET PG का, हम इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, हम अपना ही करेंगे, ऐसे भी हो सकता है, तो इसलिए नहीं आए हैं। तो ये पहला पार्ट है हमारे डिस्कशन का, और इसमें आइए वापस इसको कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे आप लिस्ट भरोगे, और लिस्ट ऐड करने के बाद में इस तरह का लिस्ट आएगा, ये आप देख लीजिए। जैसे ये आपने एमईटी यूनिवर्सिटी ऐसे भरा है तो वो आप एलिजिबिलिटी भी चेक कर लेना, आ जाएगा पिक होकर के। एलिजिबिलिटी में आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे ना तो मुश्किल है, लेकिन जो bhu में तो कर ही जाओगे, बीएससी agriculture हो तो जानते हैं सब लोग। तो रिमूव करना है तो रिमूव करिए और अपडेट करना है तो अपडेट करिए और फिर नेक्स्ट टू the this one. अगला जो सेक्शन आपका होगा वो कौन सा होगा, टेस्ट पेपर डिटेल। तो जैसे ही आप जाओगे तो आपको अगला होगा टेस्ट पेपर डिटेल, ये आएगा ये कोड और वहां पे पेपर का नाम, paper one, paper two, paper three. Paper one agriculture science code के साथ में आएगा, पिक हो गया। चार चूज करना है, मैक्सिमम कितना चूज कर सकते हो पेपर, चार। तो चार चूज करना है यहाँ पे, और उसके बाद में चार चूज करोगे कितना पैसा पे करना पड़ेगा, चौबीस सौ, क्योंकि दो पेपर तो लगना ही है। अच्छा मान के चलो एक ही पेपर करोगे तो कितना लगेगा, नहीं बारह सौ, मिनिमम बारह सौ है, ठीक है, मिनिमम बारह सौ है, और बारह सौ में दो ही कर सकते हो और बाकी ऐड करोगे तो छह सौ। तो ये <laughs> कई बार कंफ्यूजन होगा, तो मिनिमम दो दे सकते हो बारह सौ रुपया में, ठीक है। परीक्षा ही देना है, समोसे थोड़ी मिल रहे हैं। अब ये क्या है कि देखो यहाँ पे जो पेपर है ये आ जाएगा, रिव्यू करोगे, सबमिट कर दोगे। लास्ट जो इसका स्टेप है वो है फोटो डालना। तो फोटो में ज्यादा चीज नहीं मांग रहे, आप रेडी रखिए आपके सुंदर सा फोटो, सुंदर सा साइन, और ये है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, दसवीं का सर्टिफिकेट स्कैन PDF फॉर्मेट में। क्लियर है बातें? ये अपलोड करोगे, फोटो का साइज वगैरह यहाँ पे साफ मेंशन है। जो फोटो है वो दस के बीच से दो सौ के बी के बीच में होना चाहिए, चार के बी। यदि आपको कंप्रेस करना नहीं आ रहा है तो, आ, फोटो कंप्रेस ऑनलाइन ऐसा टाइप कर सकते हैं। और फोटो होना चाहिए दो ही फॉर्मेट में, जेपीजी में और जे, ये है डॉट जेपीजी में। ये फोटो का फाइल फॉर्मेट है, वो किसी भी दूसरे फाइल में होगा तो मुश्किल होगा, लेकिन जनरली उसी दो ही फॉर्मेट में रहते हैं, ठीक है। अब फोटो आप डाल देंगे, सही आ रहा है नहीं आ रहा है वो मैच करेगा। सबमिट करने के बाद संपूर्ण डिटेल है एक बार आएगा, संपूर्ण डिटेल है एक बार गो थ्रू कर लेना, चेक कर लेना। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि फादर का नाम, मदर का नाम, ये जबरदस्त चीज है कि आप गलती ना करो। इस चीज के लिए चेक करने का बहुत बढ़िया तरीका है। एक बार आपको गो थ्रू करना, टाइम जरूर है लेकिन मजबूत से फॉर्म भराएगा, गलती नहीं होगा और आसान है। और उसके बाद में आप सबमिट करोगे, सबमिट करोगे तो अब आपको आएगा पेमेंट डिटेल, और पेमेंट डिटेल यहाँ पूरा करते ही सब कुछ आपका वेरीफाई, सब कुछ जमा हो गया। अब आपको ये जो पेमेंट का डिटेल आएगा, पेमेंट का डिटेल आप भर दोगे, डिटेल हो गया। किसी तरह का कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर में कांटेक्ट हो उनको डायरेक्टली कर सकते हैं, अदरवाइज हम भी बता सकते हैं। Thank you very much. ये पहला पार्ट।